दोस्तों, आप जो ये Switch Board देख रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें ये वाला socket काम नहीं कर रहा है। ये जो Switch है इसका connection इस socket के साथ है और इस Switch का connection देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से वायर गया हुआ है, ये वायर यहाँ से देखिए, ये वायर इधर से होते हुए यहाँ से होते हुए यहाँ पर आप देखिए ये नाइट बल्ब के लिए भी ये Switch है, यानी कि यहाँ नाइट बल्ब तो उस Switch से जलेगा ही, यहाँ पर ये नाइट बल्ब काम करेगा और साथ में यहाँ पर जो ये socket है इस socket में भी इस Switch से ये socket काम करता है, यानी कि दोनों एक साथ काम करता है, ये वाला भी और यहाँ पर जो फाइव पिन socket है ये वाला भी। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो रहा है कि ना तो ये वाला जो socket है काम कर रहा है और ना ही इस Switch से ये वाला बल्ब जल रहा है। तो अब इस Switch Board में देखना पड़ेगा कि इसके अंदर से, यानी कि ये जो बोर्ड है इस बोर्ड के अंदर में जो वायर है वो टूट तो नहीं गया, कट तो नहीं गया है, या तो जल तो नहीं गया, या फिर ये वाला Switch तो ख़राब नहीं है। तो चलिए सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कि इस socket में Line आ रहा है या नहीं। तो देखिए मैं इसके Switch को ऑन करता हूँ। अब आप यहाँ पर देखिए मैं टेस्टर इसके अंदर डाल रहा हूँ socket के अंदर, तो देखिए यहाँ पर Line नहीं आ रहा है, देख लीजिए Line बिल्कुल नहीं आ रहा है। अब आप यहाँ पर देखिए इस Switch का connection इस socket के साथ है, तो मैं इस Switch को ऑन करता हूँ और आप यहाँ पर देखिए इसमें देखिए Line आ रहा है, देखिए टेस्टर जल रहा है ना, तो Line आ रहा है। इस पूरे बोर्ड में Line आ रहा है लेकिन इस socket में Line नहीं आ रहा है। अब चलिए आपको दिखाते हैं, मैं इस तरह का होल्डर और बल्ब ले लिया हूँ, ठीक है, वायर लगा हुआ ये होल्डर और बल्ब है, इसमें Line देकर देखते हैं किसमें Line आ रहा है नहीं आ रहा, आपको दिखाते हैं। तो देखिए इस फाइव पिन socket में Line नहीं आ रहा है, देख लीजिए, और इसमें देखिए Line आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व करना होगा, तो इसके लिए इस बोर्ड को खोलना होगा। तो मैं इस बोर्ड को पूरी तरह से खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इस बोर्ड को पूरी तरह से खोल दिया और यहाँ पर आप देखिए ये वाला Switch है और ये वाला socket है। देखिए Switch ये वाला है, इसमें चार वायर जुड़ा हुआ है, एक वायर जो है कि नाइट बल्ब के लिए यहीं से गया हुआ है इस Switch से। वो वाला वायर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला है, ये वाला वायर है, ये बिल्कुल सही तरीके से Switch में जुड़ा हुआ है। ये दूसरा वाला वायर भी बिल्कुल सही तरीके से जुड़ा, ये भी सही तरीके से, ये भी सही, सही तरीके से जुड़ा हुआ है। यानी कि इसमें जो चारों वायर जुड़ा हुआ है वो बिल्कुल सही तरीके से जुड़ा हुआ है, कोई वायर टूटा हुआ या कटा हुआ या जला हुआ नहीं है, ठीक है।
तो यहाँ पर अब देखिए Line आ रहा है, देख लीजिए Switch के नीचे वाले टर्मिनल पर यहाँ Line आ रहा है। यहाँ पर देखिए Switch ऑन है, जब Switch ऑन रहता है तो दोनों टर्मिनल पर Line आना चाहिए, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, लेकिन सिर्फ नीचे वाले टर्मिनल पर Line आ रहा है और ऊपर वाले पर नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि ये Switch खराब है। अब इस Switch को बदलना ही पड़ेगा। अब मैं यहाँ पर जो ये Switch में वायर लगा हुआ है इसे मैं खोल लेता हूँ। मैं चालू Line में काम कर रहा हूँ, यानी कि इसमें Line है इस Switch Board में मैं काम कर रहा हूँ। आप ऐसा मत कीजिएगा, आपको जब Switch बदलना होगा तो आप घर का जो एमसीबी होगा वहाँ से Line काट दीजिएगा, या घर में कहीं फ्यूज या किटकेट लगा होगा तो वहाँ से Line काट लीजिएगा। देखिए इसमें Line मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें टेस्टर मैं टच करता हूँ तो देखिए यहाँ पर Line है। मैं चालू Line में ही काम करके आपको दिखा रहा हूँ। मैं इस Wire को छू कर भी आपको दिखाऊंगा जिसमें Line आ रहा है, यहाँ पर मैं आपको छू कर भी दिखाऊंगा आगे, ठीक है। लेकिन आप इस Line को छूने का कोशिश मत कीजिएगा, आपको करंट लग सकता है, ठीक है। यहाँ पर जो ये स्क्रू निकला था इस स्क्रू को मैं इसी में लगा देता हूँ। आप जब भी काम कीजिएगा तो आप अपने घर का एमसीबी ऑफ कर दीजिएगा, या फिर किटकेट फ्यूज लगा होगा तो उसे निकाल दीजिएगा, या फिर कहीं पर फ्यूज लगा होगा तो उसे निकाल कर ही काम कीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो दो वायर लगा हुआ है, एक वायर यहाँ से देखिए इस फाइव पिन socket में गया हुआ है, ठीक है, इसमें Line दिया गया, और यहाँ से फिर देखिए दूसरा वायर इसी Switch से नाइट बल्ब में दिया गया है। यहाँ पर जो ये नाइट बल्ब है, तो ये नाइट बल्ब भी इस Switch से काम कर रहा है और ये फाइव पिन socket भी काम कर रहा है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, इस Switch को पूरी तरह से खोल लेता हूँ। खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ से जो ख़राब वाला Switch था उसे निकाल दिया। अब मैं यहाँ पर एंकर का Switch लगाऊंगा। ये जो Switch है हमारे लोकल बाज़ार में कितने में मिलता है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में सिर्फ प्राइस लिख दीजिएगा, मैं आपको इसका दाम बता दूंगा, ठीक है। अब मैं इस Switch को इस बोर्ड में अच्छी तरह से लगा लेता हूं। लगाने के बाद आपको बताता हूं कि इसका connection किस तरह से करना है, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पर Switch को अच्छी तरह से लगा दी हैं। अब यहाँ पर जो connection करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर स्क्रू लगा हुआ है तो इस स्क्रू को आपको ढीला करना है। दोनों स्क्रू को ढीला करना है, ऊपर वाले को भी ढीला करना है और ठीक इसके नीचे में जो स्क्रू लगा हुआ है इसे भी आपको ढीला कर लेना है, क्योंकि इसी दोनों में वायर लगेगा। तो इसे अच्छी तरह से आप ढीला कर लीजिएगा। ढीला करने के बाद इसमें वायर लगाना है। तो ये वाला वायर देखिए आपको ऊपर में लगाना है। ऊपर वाला जो टर्मिनल है Switch का उसमें आपको देखिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, वायर छोटा पड़ जा रहा है तो ऊपर कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसको इसके अंदर डाल लेना है इस तरीके से। जैसे पहले वाले Switch में वायर लगा हुआ था उसी तरीके से इस Switch में भी वायर को आपको लगा देना है। तो देखिए मैं यहाँ पर वायर को अच्छी तरीके से लगाकर टाइट कर रहा हूँ। तो इस तरीके से ही आपको वायर लगाकर अच्छी तरह से इसे टाइट करना है। तो देखिए ये टाइट, देखिए ये हो गया। अब यहाँ पर जो ये वाला वायर है ये फेज का वायर है, यानी कि इसमें Line आ रहा है, करंट आ रहा है। मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, देखिए Line आ रहा है, टेस्टर जल रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि इसे मैं आपको छू कर दिखाऊंगा। तो देखिए मैं यहाँ पर इसे छू रहा हूँ, देखिए मुझे कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन ये काम आप मत कीजिएगा, आप अगर इसे छुइएगा ना तो हो सकता है कि आपको बहुत ज़ोरों का करंट लग जाए, इसलिए आप इसे मत छुइएगा। ये सब काम जो पुराना इलेक्ट्रिशियन हो जाते हैं, जो पुराना मिस्त्री हो जाते हैं, वही करते हैं। नए वाले को तो इस तरह का हरकत करना ही नहीं चाहिए क्योंकि उनको नॉलेज कम रहता है, ठीक है। इसलिए आप ये गलती से इसे छूने का कोशिश मत कीजिएगा, ठीक है। हम लोग जब वायर को छूते हैं तो बहुत ही सावधानी रखते हैं, ठीक है। अब मैं इस वायर को यहाँ पर लगा देता हूँ। दोस्तों अगर आप Switch Board का वायरिंग connection करना नहीं जानते हैं तो मैं पहले से बहुत सारा video switch board wiring connection पर बना रखा हूँ। आप उन सभी वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देख लेंगे तो आप Switch Board का वायरिंग connection करना पूरी तरह से सीख जाएंगे। मैं आपको फिर से दोहरा देता हूं कि अगर आप बिल्कुल नए हैं और आप Switch लगाना चाहते हैं या socket लगाना चाहते हैं, यानी कि बदली करना चाहते हैं, तो आप अपने घर का मेन Switch ऑफ कर दीजिएगा या फिर एमसीबी ऑफ करके ही ये काम कीजिएगा। देखिए यहाँ पर ये connection हो चुका है Switch में, तो देखिए ये Switch लग चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, इस Switch को ऑन करके आपको दिखाता हूँ। अब आप यहाँ पर देखिए ये जो नाइट बल्ब है ये जलने लगा है। अब मैं इसके Switch को ऑफ कर देता हूँ। तो देखिए ये बल्ब बुझ चुका है। अब मैं फिर इसे ऑन करता हूँ तो देखिए ये जलने लगा है। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो Switch Board यहाँ पर खुला हुआ है इसे मैं पूरी तरह से फिट कर लेता हूँ। फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ और आपको बताता हूँ। तो देखिए मैंने इस बोर्ड को अच्छी तरह से फिट कर दिए हैं। अब ये socket काम करता है या नहीं, तो इसके लिए चलिए यहाँ पर इस बल्ब को चेक कर लेते हैं कि जलता है या नहीं। तो देखिए ये बिल्कुल सही जल रहा है। देखिए ये ऑफ भी हो गया, ये ऑन भी हो गया।
करता हूँ।
तो अब इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल ओके हो चुका है। तो दोस्तों आप भी इस तरह से अपने Switch Board को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों, सभी रिश्तेदारों को शेयर जरूर कर दीजिएगा।